नमस्कार श्लूक क्रमांक तेरह अध्याय दो देहिनो स्मिन्यता देहे कौमारैयवनै जरा तथा देहांतरप्राप्तिर देरत स्तत्रनमुयती हिंदी भावार्थ जिस प्रकार जीवात्मा की देहे को बच्पन तरुनाई और व्रधावस्ता प्राप्त होती है उसी तरह जीवात्मा को एक देह की जगे दूसरी देह प्राप्त होती है इसलिए इसके बारे में धायर्यवान व्यक्ति मोहित नहीं होता है श्लोक्रमांक चौदाहा मात्रास्पर्षास्तुकाउंतेया शीतोष्ण सुख दुख दाहा आगमापाइनो नित्यास तांस्तितीक्षस्वभारता हिंदी भावार्थ श्लोक्रमांक चौदाहा हे कुंति पुत्रों सर्दी गर्मी और सुख दुख को देने वाले इंद्रिय और विश्यों के सयोग तो उत्पत्ती विनाश शील और अनित्य है इसलिए हे भारत उनको तू सहन कर श्लोक्रमांक पंद्रह हिंदी भावार्थ श्लोक्रमांक पंद्रह क्योंकि हे नरख्षेष्ट दुख सुख को समान समझने वाले जिस धीर पुरुष को ये इंद्रिय और विश्यों के सयोग व्याकुल नहीं करते वह मोक्ष के योग्य होता है